नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। आपको बता दें कि हीराबा को गए हुए अब काफ़ी दिन हो चुके हैं। उनके निधन के बाद जो है हमने ये चीज़ ज़रूर देखी है कि प्रधानमंत्री narendra modi जो है गमगीन नजर आए। उनके अलावा पूरे देश के अंदर जो है हमने ये ज़रूर देखा कि एक भाव जो है वो उत्पन्न हुआ और उन भाव के बीच में हर कोई जो है उनके बारे में काफ़ी कुछ जानना चाहता है। और इसी बीच में इसी खास रिपोर्ट के ज़रिए मैं आपको एक और अहम मुद्दे से रूबरू करवाने वाली हूँ। आपको हीरा बा की वो संपत्ति के बारे में बताने वाली हूँ जिसके बारे में सुनकर के आप हैरान हो जाएंगे। तो चलिए देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
पंचतत्व में विलीन हुई मां हीराबेन को लेकर के अब प्रधानमंत्री narendra modi इस वक्त काफ़ी भावुक नज़र आ रही हैं और यही वजह है कि आज प्रधानमंत्री narendra modi ज़्यादा बात करते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं, लेकिन इतने बुरे समय के बावजूद भी अपने काम में दिल लगा के करते मेहनत करते हुए नज़र आ रही हैं। आपको बता दें कि हीराबेन को लेकर के इस वक्त बहुत सारी बातें जो है वो खुलकर के सामने आने लग रही है। इसी बीच में चलिए हम आपको बताते हैं हीराबेन से जुड़ी कुछ ऐसी बातें जिसे सुनकर के शायद आपके होश उड़ जाएंगे। देखिए, आपको बता दें कि heeraben modi का जन्म अठारह जून उन्नीस सौ तेईस को गुजरात के मेहसाणा में हुआ था। वो सौ साल की उम्र को पार कर गई थी। आपको बता दें कि यहाँ पर जो है जन्म अठारह जून उन्नीस सौ तेईस में होने के बाद आज उन्होंने आखिरी सांस ली। उनका जन्म गुजरात के मेहसाणा में हुआ था और मोदी का दमखम जो है वो मेहसाणा और उनके गांव पर ज़्यादा माना जाता है। आपको बता दें कि उनकी शादी दामोदर दास मूलचंद मोदी से हुई थी। heeraben modi के पीएम narendra modi को मिलाकर कुल छह बच्चे हैं। सत्रह सितंबर उन्नीस सौ पचास को मेहसाणा जिले के वडनगर में जन्मे narendra modi उनके तीसरे बच्चे हैं। narendra modi पांच भाई और एक बहन के बीच के बच्चे हैं। प्रधानमंत्री narendra modi की मां heeraben modi का निधन हो गया है। heeraben modi को सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार बाईस की रात को अचानक तबीयत बिगड़ने के बाद उन्हें अहमदाबाद के अस्पताल में भर्ती कराया गया था। हालांकि अस्पताल में इलाज के दौरान कहा गया था कि उनकी हालत स्थिर है, लेकिन तीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को उनका निधन हो गया। आपको बता दें कि heeraben modi की उम्र सौ साल थी। यहाँ पर तो हमने आपको अभी तक की बात बताई है कि हीराबेन जो थी वो कैसी थी और उनके परिवार में कितने लोग थे और उसके बाद जो है हीराबेन की स्थिति कैसी थी। लेकिन चलिए अब एक ऐसे पहलू की तरफ आपको लेकर के चलते हैं जिसे जानने में शायद आपको बहुत दिलचस्पी होगी। आपको बता दें कि हीराबेन को गए हुए अभी ज़्यादा समय भी नहीं हुआ है, लेकिन इससे चीज़ें जो है वो हम ये चीज़ देख सकते हैं कि यहाँ पर हीराबेन को लेकर के कई सारे मुश्किलात जो है उन्होंने उस दौर में झेला था जब वो दूसरों के घरों में पहुंचती थी और बर्तन मांजती थी। खुद प्रधानमंत्री narendra modi इस बात को लेकर के अपनी मंशा भी बता चुके हैं, उनकी आंखें भी भर आई हैं इन तमाम चीज़ों को देख करके। लेकिन आज हीराबेन के जाने के बाद जो है उनकी संपत्ति को लेकर के एक बड़ा खुलासा हुआ है और वही खुलासा चलिए इस खास रिपोर्ट में आपको बताते हैं। देखिए, दरअसल हीराबेन की संपत्ति कितनी थी इसका डेटा जारी नहीं किया गया है। आपको बता दें कि बेटे के प्रधानमंत्री होने के बाद भी heeraben modi अहमदाबाद में ही रहती थी। वो एक सादा जीवन व्यतीत करती थी। हीराबेन के बारे में खुद narendra modi ने बताया था कि वो पूरा दिन घर को संवारती रहती थी। घर मिट्टी का था और घर में गोबर के कंडे जलने पर धुआं होता था। घर में खिड़की ना होने पर वो धुआं भर जाता था। इससे दीवारें काली पड़ जाती थी। कुछ हफ्तों के अंतराल पर माँ दीवारों की पुताई करती थी। इस तरह दीवारों में नया पान आ जाता था। वो मिट्टी के सुंदर कटोरियाँ बनाती थी, उससे घरों को सजाती थी। पुरानी चीज़ों को वापस इस्तेमाल करने लायक बनाने में वो सबसे ज़्यादा जो है आगे थी। उनकी माँ चैंपियन थी। इस तरीके की बातें जो है वो प्रधानमंत्री narendra modi ने खुद जानकारी दी। लेकिन आपको बता दें कि यहाँ पर जो है उनकी संपत्ति को लेकर के लगातार बातें बीच में भी उठती रही हैं कि narendra modi की माँ जो है वो यहाँ पर अपने पीछे काफ़ी सारी संपत्ति छोड़ के गई हैं। क्योंकि देखिए यहाँ पर जो है एक के बाद एक सवाल इसलिए भी उठ रहा है क्योंकि एक तरफ जहाँ उनकी संपत्ति को लेकर के बवाल मचा हुआ है, वहीं दूसरी तरफ कोई मानने को तैयार नहीं हो रहा है कि यहाँ पर एक बेटा जो प्रधानमंत्री है वहीं उसकी माँ जो है वो अपने पीछे कोई भी संपत्ति नहीं छोड़ के गई है। हालांकि उनके पुराने दिनों को याद करके सब ये ज़रूर कहते हैं कि यहाँ पर जो है हीराबेन को देखने के बाद जो है ये चीज़ें अपने सामने खुल कर के आ रही हैं और हम इस बात को लेकर के ये समझ सकते हैं कि यहाँ पर हीराबेन की अगर पहले की ज़िंदगी पर गौर किया जाए तो जाहिर सी बात है कि उस दौरान वो और उनके पति दोनों के दोनों बेहद गरीब थे, जिसकी वजह से narendra modi जो है वो भी उनके साथ मिल कर के ट्रेन के पास में चाय बेचा करते थे। लेकिन उसके बाद धीरे धीरे अपने अंदर बहुत सारे बदलाव लाने के बाद प्रधानमंत्री narendra modi ने जो है अपने लिए एक ऐसा समय खड़ा कर दिया जिसमें वो प्रधानमंत्री बन करके सबके सामने निकल करके आए। लेकिन आप यहाँ पर एक चीज़ और गौर कीजिएगा कि जब प्रधानमंत्री narendra modi जो है प्रधानमंत्री की गद्दी पर भी बैठे, उसके बावजूद भी उनकी संपत्ति में जो है वो ज़्यादा बड़ा यहाँ पर जो है इजाफा नज़र नहीं आया। यहाँ तक कि ये ज़रूर देखा गया कि उनकी जो है नेटवर्थ कितनी रही वो हमने अच्छे से देखा है। चलिए मैं आपको जो है यहाँ पर प्रधानमंत्री narendra modi की संपत्ति कितनी थी अगर ये अगर आप जानना चाहेंगे तो ज़रूर इसको लेकर के भी मैं आपको बताना चाहूँगी कि इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को जो है उनकी संपत्ति को लेकर के ब्यौरा आया था। देश के प्रधानमंत्री narendra modi कुल दो दशमलव दो तीन करोड़ रुपए की संपत्ति के मालिक हैं। ये जनवरी पीएमओ कार्यालय की ओर से साझा की गई है। इसके मुताबिक मोदी की दी संपत्ति में एक साल के भीतर छब्बीस लाख रुपए का इजाफा हुआ है। आपको बता दें कि कहां-कहां उनका घर है, वो क्या-क्या करते हैं, कुल संपत्ति कितनी है, वो कहां निवेश करते हैं। पिछले दिनों प्रधानमंत्री कार्यालय ने इस बारे में पूरी जानकारी दी थी। देश के प्रधानमंत्री narendra modi कुल दो दशमलव दो तीन करोड़ रुपए की संपत्ति अपने पास रखे हुए हैं। ये जानकारी पीएमओ के ऑफिशियल वेबसाइट पर मिला हुआ है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि पीएमओ के अनुसार दो दशमलव दो तीन करोड़ रुपए में से अधिकांश बैंक खातों में जमा राशि है। pm modi की संपत्ति से जुड़ी ताज़ा जानकारी सामने आई, उनके पास कोई भी अचल संपत्ति नहीं है। दरअसल उन्होंने gandhinagar में अपने हिस्से की ज़मीन भी दान दे दी थी। तो सिर्फ माँ का ही ये लहजा नहीं रहा है, खुद प्रधानमंत्री narendra modi का भी यही लहजा रहा है कि वो जो है यहाँ पर अपने हिस्से में कुछ भी बचा करके नहीं रखते। और यही वजह है कि वो लगातार अपने बयानों में इस बात का जिक्र करते हैं कि ना खाऊंगा और ना खाने दूंगा। उनका जो बैंक बैलेंस इस वक्त देखने को मिल रहा है वो कहीं ना कहीं इस बात की पूरी तरीके से जो है पुष्टि कर रहा है।
देखा आपने हीराबा की संपत्ति को लेकर के तमाम जनता जो है वो जानना चाह रही थी और यही वजह थी कि आज का हम ये खास रिपोर्ट आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं। आज के इस खास रिपोर्ट के जरिए हमने आपको बताने की पूरी कोशिश की। इसके अलावा अगर आप हीराबा को लेकर के कुछ भी जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। कमेंट के जरिए आया हुआ जो भी मुद्दा होगा उस मुद्दे के ऊपर हम अगली वीडियो ज़रूर लेकर के आएंगे। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए S P N nine news.